कैरियर में एक बहुत बड़े उन्नति का समय प्रारंभ होने जा रहा है वृश्चिक राशि के जीवन में। इसका मुख्य कारण होगा भगवान सूर्य नारायण के एक अच्छी स्थिति को प्राप्त होना। ठीक 13 अप्रैल सन 2024 का वो दिन होगा जिस दिन रात्रि के ठीक नौ बजकर चार मिनट को नवरात्रि के पंचमी तिथि को सूर्य भगवान प्रवेश कर जाएंगे आपके छठे भाव पर, मेष राशि पर, अर्थात ठीक वृश्चिक राशि के छठे भाव पर। ये समय होगा आपके जीवन में एक बड़े बढ़ोतरी का, एक कैरियर में ऐसे उपलब्धि का जहां पर बहुत कुछ निकल करके सामने प्रदर्शित होने की उम्मीद लगाई जा सकती है। एक ऐसी उम्मीद मिली है हमें भगवान सूर्य से कि पूरे एक साल में एक महीने के लिए एक बार ये उच्च की अवस्था में आते हैं और ये संजोग बनेगा पूरे के पूरे 14 मई तक का समय ये अनुकूलता लेकर के संग संग आपके चलने वाला समय समाहित होगा। जानते हैं, समझते हैं कि वास्तव में होना क्या है। ध्यान दीजिएगा, वृश्चिक राशि के अपने ही जो राशि के अधिपति बनते हैं मंगल, इनकी एक दूसरी राशि होती है, वो होती है मेष राशि, जो कि छठे भाव पर है। यहीं पर भगवान सूर्य उपस्थित होंगे। अर्थात किसी कारण से यदि रोग जनित कोई परेशानियां हैं, यदि कोई स्वास्थ्य में परेशानियों का सामना हम कर रहे हैं, वहां से हमें मुक्ति प्राप्त होगी, अर्थात स्वास्थ्य संबंधी बाधाएं नहीं रहेंगी। ये भगवान सूर्य का वादा है। सूर्य को हम क्या मानेंगे? जो सारे संसार को जो अपनी आभा से, अपने प्रकाश से प्रकाशित करते हैं, तो क्या ये हमारे छठवें भाव पर आकर के, रोग ऋण शत्रु के भाव पर आकर के हमारे रोग ऋण शत्रुओं को नाश नहीं करेंगे? शास्त्र कहता है, जपा कुसुम संकासम काश्यपेयम महाद्युतिम तमो अरिम सर्व पापघ्नम प्रणतो अस्मि दिवाकरम। हे भगवान सूर्य, मेरे जीवन में कोई भी यदि परेशानियां हैं, उन परेशानियों को जला करके आप भस्म कर दीजिए। और इसी कारण से भगवान सूर्य को कहा जाता है आत्मकारक ग्रह। अर्थात हमारी आत्मा में जो हम चाहते हैं, जिस कार्य की सिद्धि चाहते हैं, उस कार्य की सिद्धि को प्रदान करने के लिए सूर्य भगवान हमारे स्वास्थ्य भाव पर हैं, हमारे रोग के भाव पर हैं, अर्थात रोग यहाँ पर नहीं रहेंगे। ये जो छठा भाव है, ये हमारे शत्रुओं का भाव है। अर्थात कोई शत्रु यदि प्रबलता बनी हुई है, हम किसी कार्य को करते तो हैं, लेकिन कोई न कोई आकर के हमारी कार्य में यदि बाधा की स्थिति उत्पन्न कर रहे हैं, तो समझिए यहाँ पर सूर्य भगवान का आगमन हो रहा है। हमारे शत्रु भी इस समय पर परास्त होंगे। हमारे जीवन के लिए एक बहुत अच्छी उपलब्धि से मानेंगे हम।
छठा भाव वो स्थान हो गया जहां पर सूर्य भगवान रहेंगे। ये मेरी नौकरी का होता है और सूर्य स्वयं गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करते हैं। तो यदि आप सरकारी नौकरी के लिए प्रयासरत हैं या किसी कारण से शासन से संबंधित कोई समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है, तो यहाँ सूर्य भगवान आपके संग संग चलने वाले, आपका दामन थामने वाले एक ऐसे ग्रह बनेंगे जो आपको सफलता के श्रेष्ठ मुकाम तक ले जा सकते हैं। छठा भाव मेरी नौकरी का है, तो नौकरी से जुड़े हुए कोई परेशानी है, कोई प्रॉब्लम है, कोई पद प्रतिष्ठा की वृद्धि नहीं है, यहाँ पर सूर्य भगवान आपके संग संग चलने वाले वो ग्रह बनते हैं जो आपको सफलता दिला जाए। ये स्थान है मेरे सेवा का स्थान होता है, मेरे दैनिक दिनचर्या का स्थान होता है। इस समय देख लीजिएगा आपके दैनिक दिनचर्या में काफ़ी बदलाव आने वाला है, जिसके माध्यम से मैं अपना तो अपना, अपने जो हित प्रीत हैं, जो मेरे पारिवारिक जन हैं, उनका मैं भी भला कर पाऊंगा। ये सबसे बड़ी उपलब्धि हो गई। जब भगवान सूर्य नारायण छठे भाव पर हैं, इनकी एक दृष्टि पड़ेगी ठीक बारहवें घर पर, इनकी जो दृष्टि पड़ेगी बारहवें घर को प्रभावी बनाएगी। आप ऐसा समझिए, इसके प्रभाव से कोई बदलाव का समय आएगा। बारहवां घर मेरे बदलाव का होता है, बारहवां घर मेरे विदेशों का होता है। यदि आप विदेशों में रहते हैं या विदेश संबंधी नौकरी में हैं या विदेश में किसी कारण से आप कोई कार्य इंडिया से भी चल रहे हैं, वो आपको सफल बनाएंगे। सूर्य की दृष्टि बारहवें घर पर पड़ रही है। विदेशों से जुड़ा हुआ कोई आयात निर्यात संबंधी कार्य है, कोई ऑनलाइन से संबंधित आप कार्य करते हैं, यहाँ पर एक प्रतिष्ठा प्राप्त होगी, एक जागृति प्राप्त होगी। इस समय पर मन आपका मेडिटेशन, ध्यान, आराधना की ओर संलग्न होगा। बारहवां घर हमें ये सब कुछ प्रदर्शित करता है। किसी कारण से यदि हॉस्पिटल से जुड़े हुए हमारे खर्चे अधिक बने हुए हैं, तो यहाँ पर भगवान सूर्य के पास वो सामर्थ्य है कि उनकी दृष्टि पड़ रही है बारहवें घर पर, अर्थात चिकित्सालय संबंधी व्यय से मुझे मुक्ति मिलेगी। ये स्थान है बदलाव का, परिवर्तन का, अर्थात ये समय है मेरे परिवर्तन का। यही नहीं, भगवान सूर्य आपके दसमेश बनते हैं। वृश्चिक राशि के सबसे बड़े योग कारक ग्रहों में इनकी गिनती होती है, इसीलिए इन्होंने करियर का डिपार्टमेंट ले रखा है और कर्म का, करियर के स्वामी होकर के नौकरी भाव पर होने के कारण आपके मेहनत के अनुरूप आपको सफलता जरूर प्राप्त होती है। दसम भाव जिस दिन जागृत हो जाता है ना, उसी दिन हम अपने कैरियर में बड़ा मुकाम प्राप्त करते हैं, बड़ी उपलब्धि को प्राप्त करते हैं। नेम फेम दिलाने वाले एकमात्र भगवान सूर्य नारायण हैं और उच्च की अवस्था में रहेंगे, अर्थात मुझे नेम फेम की प्राप्ति हो पाएगी।
ये मत समझिएगा कि ये तो गोचर एक महीने का है, परिवर्तन कब होता है? एक दिन एक घड़ी भी पर्याप्त है किसी के जीवन को परिवर्तन करने के लिए। शनिदेव एक ऐसे ग्रह बनते हैं जो ढाई से तीन साल की अवधि को आपको बतला देंगे कि भाई दो से तीन साल का समय मेरा कैसे जाने वाला है। शनि देवता का गोचर आपको बता जाएगा। एक महीने का गोचर समझना है, भगवान सूर्य नारायण इसके जिम्मेदार होंगे। अर्थात ये समय है मेरी पद प्रतिष्ठा में वृद्धि का। सूर्य गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करते हैं, शासन अधिकारी से आपको कोई कार्य बना सकते हैं, किसी उच्च अधिकारियों का सपोर्ट आपको मिल सकता है। ये एक ऐसा समय होगा। दसम भाव जिस दिन जागृत हो जाता है ना, उस दिन मेरे कार्य अच्छे ढंग से चलने प्रारंभ हो जाते हैं। चाहे मैं व्यापार करूं या फिर नौकरी करूं या किसी प्रोफेशनल कार्य में मैं संलग्न हूं, मेरे कार्य में एक सजगता प्राप्त होगी। लोग मुझे सराहेंगे, लोग मुझे वाहवाही करेंगे। यही तो है भगवान सूर्य। इस समय पर सबसे ज्यादा आपकी आत्मा रहेगी अपनी बाधाओं को दूर करने के लिए। जब सूर्य भगवान सारे संसार को उजाला प्रदान कर रहे हैं तो इसका मतलब जब छठे भाव पर आएंगे तो मेरी बाधाओं में भी उजाला प्राप्त होगा। अर्थात वहां पर किसी भी कारण से मेरे जीवन में वो तिमिर, वो अंधकार नहीं रह पाएगा, जिससे कारण से मैं अपने जीवन में काफी प्रयासरत हूं, उसके बाद भी परिवर्तन नहीं हो रहा है। तो ये सूर्य भगवान का वो समय होगा जो परिवर्तनकारी सिद्ध होगा। दसमेश है, आपके कार्य का एक सजग स्थान है। विशेष बात तो ये हो गई कि देवगुरु बृहस्पति भी इसी भाव पर समाहित हैं। मेष राशि पर ही देवगुरु बृहस्पति हैं, वृश्चिक राशि के छठे भाव पर। सूर्य को राजा माना गया है तो देवगुरु बृहस्पति को भाग्य माना गया है। अर्थात ये वो समय होगा जिस समय पर राजा को भाग्य का साथ मिल गया, आपके कैरियर को भाग्य का साथ मिल गया, क्योंकि कैरियर के ही स्वामी सूर्य हैं और भगवान देवगुरु बृहस्पति आपके पंचमाधिपति हैं। मतलब प्रारब्ध में मैंने जो कर्म किया है वो भी मुझे इस समय पर प्राप्त होगा। ये है भाग्य की सबसे बड़ी प्रबलता। माना जाता है भाग्य उसी व्यक्ति का प्रबल होता है जिसके कर्म अच्छे होते हैं, जो अपने कर्म का मूल्य आंक पाता है, अपने कर्मों के अनुसार जो व्यक्ति जीवन यापन करता है उसके भाग्य कर्म से ही बनते हैं। और इसीलिए शास्त्र कहता है कर्म प्रधान विश्व करी राखा, जो जस करई सो तस फल चाखा। यहाँ पर राजा का साथ मिल गया है भाग्य को, अर्थात मेरे कर्मों का मुझे हिसाब हो पाएगा। ये देवगुरु बृहस्पति का साथ मिलना भाग्य से कम मत समझिएगा। 31 अप्रैल तक गुरु का साथ रहेगा राजा को, भगवान सूर्य को। ये समय होगा पूरे के पूरे एक महीने का जो समय होगा वो विशेष परिवर्तन, विशेष बदलाव मेरे कैरियर के दृष्टिकोण से इससे अच्छा बेहतर मुझे प्राप्त नहीं हो सकता।
अब प्रश्न उठता है, कैसे इस भगवान सूर्य से हम आशीर्वाद लें, इनकी प्रबलता को और कैसे प्रबल बना सकें, कैसे अपने कैरियर में और सक्सेस पा सकें। प्रातःकाल जल्दी उठने का अभ्यास आपको सफल बना देगा। प्रातःकाल जल्दी उठ करके भगवान सूर्य नारायण को प्रणाम करना आपको प्रबल बना देगा, आपके कैरियर को प्रबल बनाएगा भाई, क्योंकि कैरियर के ही तो मालिक बनते हैं भगवान सूर्य। और इसी कारण से जल्दी उठना आपके लिए एक वरदान से कम नहीं होगा। भगवान सूर्य को नमस्कार करना एक वरदान से कम नहीं होगा। शास्त्र कहता है भानु प्रिय नमस्कार, अर्थात भगवान सूर्य को नमस्कार बड़ा प्रिय है। एक राजा है ना, तो यदि कोई राजा आ जाए तो हम क्या करेंगे, उन्हें प्रणाम करते हैं। और ठीक इसी प्रकार से भगवान सूर्य को हमको प्रातःकाल प्रणाम करना है। ये हमारे कैरियर को इसी एक महीने में एक विशेष जागृति की ओर अग्रसर कर सकते हैं। अब दूसरा उपाय होगा हमारे साक्षात पिताजी। उनको सूर्य का कारक माना गया है। सूर्य कारक होते हैं हमारे पिताजी के। तो यदि आपके पिताजी हैं, इस दुनिया में हैं, तो आपसे बड़ा कोई भाग्यवान नहीं। उनका आशीर्वाद लीजिए, उनकी सेवा कीजिए। वो किसी भी कारण से वो यदि प्रसन्न है तो आप समझिए कि सूर्य प्रसन्न है। और यदि पिताजी जीवित नहीं हैं तो कोई बात नहीं, सूर्य भगवान को नारायण भी कहा जाता है, इसलिए उस नारायण का सानिध्य ले लीजिए। वो तो जगत के पिता हैं ना, और आपके भी पिता हैं। और उन पिता को जब हम प्रणाम करते हैं, उनका जब हम किसी कारण से अभिवादन करते हैं, उनको प्रसन्न रखते हैं, या जो व्यक्ति भी हमारे पिता तुल्य हैं, वरिष्ठ जन हैं, ये सब के सब सूर्य हैं, उनको सबको आप सम्मान दे करके अपने सूर्य को प्रबल कर सकते हैं, अपने भाग्य, अपने कैरियर को आप प्रबल कर सकते हैं। ये उपाय जरूर कीजिएगा। उम्मीद है आप सबने इसे समझा, आप सबने इसे जाना है। यदि आपने इसे समझा, जाना, मेरे समझाने का प्रयास यदि आपको सार्थक लगा हो, मेरे समझाने का तरीका यदि आपको सार्थक लगा हो, तो हर बार की भांति इस बार भी अपना प्यार भरा लाइक और कमेंट करना कभी मत भूलिएगा। बहुत मोटिवेशन मिलता है हमें कि हमने अच्छा कार्य किया है और वृश्चिक राशि ने उसे सराहा है। और हाँ, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब भी कीजिएगा। पुनः एक बार फिर आप सभी का दिवस बहुत मंगलमय हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ जय श्री राम।